हेलो दोस्तों, आज हम लोग वन एवं वन्य जीव संसाधन जो चैप्टर वन है, भूगोल का चैप्टर वन है और ये बहुत ही बड़ा चैप्टर है, इसका ग पढ़ रहे हैं हम लोग। पहले पढ़ चुके संसाधन क्या है, उसके बाद हम लोग मृदा संसाधन पढ़ चुके हैं, अब हम जल संसाधन पढ़ चुके हैं और उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे वन एवं वन्य जीव संसाधन। तो पहले वन क्या है, पहला रहा वन एवं वन्य जीव संसाधन। तो इस पार्ट में हम लोग वन पढ़ेंगे और ये बहुत ही बड़ा पहला चैप्टर भूगोल का जो है बहुत ही बड़ा चैप्टर है। यदि इसको आप ख़त्म कर लेते हैं तो लगभग भूगोल आपका ख़त्म हो जाएगा, ठीक ना। चलिए देखिए क्या है कि वन क्या है, पहले का सुनिए वन क्या है। तो वन उस बड़े भूभाग को कहते हैं, पृथ्वी का वह बड़ा भूभाग जहाँ पर पेड़ पौधा लगे हों, झाड़ियाँ लगे हो और उससे आच्छादित मन सजे हुए हो। वह भूभाग पृथ्वी का वैसा भाग जहाँ पर पूरी तरह से वन हो, पेड़ पौधे हो, झाड़ियाँ हो, वैसे स्थान को हम लोग वन कहते हैं। वन देखिए दो प्रकार का होता है, एक होता है प्राकृतिक वन, दूसरा होता है मानव निर्मित वन। पहला होता है प्राकृतिक वन, दूसरा होता है मानव निर्मित वन, ठीक ना। प्राकृतिक वन में हम लोग जानेंगे कि प्राकृतिक वन वैसा वन जिसका विकास स्वतः होता है, स्वतः मतलब किसी बिना मानवीय हस्तक्षेप के, है ना। बिना मानवीय हस्तक्षेप का यदि कोई वन विकसित कर रहा है तो वैसे वन को हम लोग प्राकृतिक वन कहेंगे। जैसे सघन वन, उष्णकटिबंधीय वन में देखेंगे सघन वन आते हैं तो वो सभी क्या है, प्राकृतिक वन। और मानवीय वन को हम लोग वानिकी भी कहते हैं ना। चलिए आगे चलते, ऊपर चलते हैं ना। चलिए मानव निर्मित वन वैसा वन जिसका विकास मानव द्वारा हुआ है, वैसे मानव निर्मित उसको हम लोग क्या कहेंगे, मानव निर्मित वन कहेंगे। और इसे हम लोग वानिकी भी कहा जाता है, जैसे बगीचा हो गया, पार्क हो गया इत्यादि हो गया, है ना। अब देखिए ये पूछेगा वन क्या है और यह कितने प्रकार का होता है, इस तरह से लिख सकते हैं ना, यहाँ से प्रश्न पूछ सकते हैं। इसके बाद हम लोग वन का महत्व बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और बार बार पूछा जाता है। देखिए महत्व वाला जो प्रश्न है वो बहुत बार पूछा जाता है। वन का महत्व क्या है हमारे जीवन में या पर्यावरणीय दृष्टि से क्या है। देखिए सर्वप्रथम मानव का विकास कहीं ना कहीं वन से हुआ है, क्योंकि मनुष्य पहले एक खाद्य संग्राहक था, फल फूल फल कंदमूल पर निर्भर रहता था और उससे वन से ही उसको खाना भोजन प्राप्त होता था। तो वहाँ से मानव की सभ्यता विकास की, वहाँ से भोजन मिला तो जीवन वहाँ से व्यतीत करना शुरू किए और वह आज इतना विकसित कर चुका है। दूसरा परिवहन के विकास में, परिवहन के विकास में भी बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका रहा है। जैसे कि रेल में आप देखेंगे रेल की पटरियाँ, बैलगाड़ी और अन्य जितने भी गाड़ी है उसमें लकड़ी का यूज होता ही होता है ना। तो वन लकड़ी का यूज तो वन ही लकड़ी, तो ये कहीं ना कहीं परिवहन के विकास में काफ़ी मददगार साबित। उसके बाद कृषि के विकास में किस तरह से खेती के विकास में जैसे कृषि उपकरण बने होते हैं, कुदाल बना होता है, हल बना होता है, फावड़ा होता है इत्यादि क्या है, यह बहुत ही महत्वपूर्ण कार्य करता है कृषि के विकास में भी। उसके बाद सांस्कृतिक महत्व भी, सांस्कृतिक महत्व भी है, जैसे कि बहुत सारे जो है बहुत सारे ऐसे ऐसे जो है पेड़ हैं जिसको महत्व दिया जाता है और वहाँ से क्या होता है कि पूजा किया जाता है उसका। तो ये धार्मिक महत्व है ना, सांस्कृतिक महत्व भी इसका, ये सभी चीज़ें लिखना है। उसके बाद औषधि, औषधि के रूप में भी हम लोग का यूज होता है। आप जानते हैं कि बहुत जैसे नीम हो गया, कुनैन हो गया। कुनैन किस चीज़ में होता है? तो मलेरिया के लिए होता है और कैंसर के लिए भी एक टेक्सोल होता है, वो कैंसर के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। उसके बाद पर्या पर्यावरणीय संतुलन के लिए भी है ना, क्या होता है तो पर्यावरण को संतुलन करने में, जैसे जलवायु संतुलन करने में, वर्षा का संतुलन करने में कैसे होता है। पेड़ पौधा जो होता है वाष्पोत्सर्जन, ये यदि पेड़ हो गया ना और पेड़ के द्वारा वाष्पोत्सर्जन हुआ, ये क्या बना लिया, बादल बना लिया, वाष्पोत्सर्जन फलस्वरूप बादल बना लिया और बादल जो है फिर संघनन हो गया, फिर वर्षा के रूप में आया। किसके रूप में? वर्षा मतलब बारिश के रूप में, बारिश के रूप में धरती पर गिरते वर्षा को भी संतुलन करता है। उसके बाद आप जानेंगे खाद्य श्रृंखला, खाद्य श्रृंखला को भी यह संतुलित करता है। जैसे कि घास, घास जो है, घास को जो है टिड्डा खाएगा और टिड्डा को जो है सांप खाएगा और सांप को कौन खा जाएगा, मोर खा जाएगा। तो ये जो है संतुलन इसमें भी बनाए रखता है। चूँकि आप जान रहे हैं कि ये जो है घास खाने वाले जीवों की संख्या ज़्यादा होगा, उसके बाद टिड्डा, तो इसमें संतुलन स्थापित करें। यदि घास समाप्त हो जाए, पेड़ पौधे पत्तियाँ समाप्त हो जाए, तो फिर खाद्य श्रृंखला आगे चल ही नहीं पाएगा, क्योंकि घास खाने वाले जीव ही मर जाएंगे तो आगे वाले जीव फिर ज़्यादा दिनों तक जीवित नहीं रह पाएंगे। उसके बाद <clears throat> इसके बाद हम लोग अगले स्लाइड में चलते हैं। देखिए वन रिपोर्ट भी बहुत ही महत्वपूर्ण है और वन रिपोर्ट पूछता है आपको, ठीक है। चलिए हम लोग अब पढ़ेंगे कि वन रिपोर्ट क्या है ना। चलिए वन रिपोर्ट देखिए, वन रिपोर्ट क्या है उसके संबंध में हम लोग चर्चा कर रहे हैं। तो वन रिपोर्ट देखिए क्या, वन रिपोर्ट यह 2021 का वन रिपोर्ट है, लेकिन आप लोग का जो एग्जाम है जो 2001 वाला वन रिपोर्ट पूछा जाता है। कौन पूछा जाता है? 2001 वाला जो है वन रिपोर्ट पूछा जाता है 2001। तो देखिए ये हम लोग 2021 के अनुसार कुल वन प्रतिशत कितना है, चौबीस पॉइंट सिक्स टू, लेकिन आपको जो है बुक मैंने 2001 वाला दिया है तो उसमें बीस पॉइंट सिक्स फाइव या बीस पॉइंट छः भी दिया गया है ना। तो ये आपको पूछेगा कि भारत में कुल वन प्रतिशत कितना है, तो कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना जाएगा, बीस पॉइंट छः प्रतिशत। उसके बाद सर्वाधिक वन वाला राज्य कौन सा है, तो एमपी हो गया, अरुणाचल प्रदेश और छत्तीसगढ़। और कम वन वाला जिला कौन है, हरियाणा, पंजाब, गोवा, है ना। और बिहार भी है, टॉप फाइव में बिहार भी स्थित है, अपना बिहार भी स्थित है ना। उसके बाद सर्वाधिक वन परसेंटेज, परसेंटेज क्या आएगा, तो उसमें आपको मिजोरम प्रथम राज्य हो जाएगा और केंद्र शासित प्रदेश में कौन हो जाएगा, लक्षद्वीप हो जाएगा। सर्वाधिक मैंग्रोव वाला, मैंग्रोव वन कहाँ पर पाए जाते हैं, तो सर्वाधिक मैंग्रोव वन आपको पश्चिम बंगाल में पाए जाते हैं। कहाँ पर पाए जाते हैं, पश्चिम बंगाल पे। सब याद रखिएगा, ऑब्जेक्टिव में यहाँ से प्रश्न बन सकता है ऑब्जेक्टिव में, और काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ से ऑब्जेक्टिव बनते रहते हैं हमेशा। चलिए आगे चलते हैं। उसके बाद वन का हम लोग प्रकार पढ़ेंगे, कितने प्रकार के है ना। तो हम लोग वन देखेंगे, वन देखते हैं। देखिए वन देखिए, वन जो है आपको घनत्व के आधार पर कि कितना सघनता के अनुसार हम लोग उसको देखते हैं कि सघन कितना है, और दूसरा जो है प्रशासकीय दृष्टि से, मतलब कि प्रशासन, नियंत्रण एवं प्रबंधन के दृष्टि से कितने प्रकार के होते हैं। तो घनत्व की दृष्टि से पाँच प्रकार के होते हैं और प्रशासकीय दृष्टि से कितने होते हैं, तीन प्रकार के होते हैं, ठीक ना। उसके बाद देखिए कौन कौन बनाते हैं, तो घनत्व के आधार पर अति सघन वन, वैसा वन जिसका सघनता पचहत्तर प्रतिशत पूरी पूरी घना हो, पूरी तरह से सघन हो, घनत्व ज़्यादा हो जिसका, उस तरह का वन को सघन वन कहेंगे। उसके बाद आपको आ जाएगा सघन वन, अत्यंत सघन, सघन, फिर खुले वन, उसके बाद झाड़ियाँ आ जाएगा और उसके बाद मैंग्रोव वन आ जाएगा। तो पांच प्रकार के हो जाएंगे। पूछेगा कि घनत्व के आधार पर वनों का वर्गीकरण करें तथा विस्तृत वर्गीकरण, तो इस तरह से आप बनाइएगा, है ना। और एक क्या होता है आपको एक मैंग्रोव वन हो जाएगा। और उसके बाद हम देखेंगे कि प्रशासकीय दृष्टि से देखेंगे तो तीन प्रकार के होते हैं, कौन कौन। तो पहला आपको हो जाएगा आरक्षित वन, रिजर्व फॉरेस्ट, जो चौवन प्रतिशत देश के कितने प्रतिशत है, चौवन प्रतिशत है। उसके बाद रक्षित वन हो गया, उसके बाद कौन हो गया, उसके बाद आपको रक्षित वन हो गया, रक्षित वन हो गया, ये देश का उनतीस प्रतिशत है। और उसको अनक्लासीफाइड का है सत्रह प्रतिशत घिरा हुआ है ना। ध्यान से सुनिएगा इसे भी। तो हम देखें कि दो प्रकार के सघनता के आधार पर अत्यंत सघन वन, सघन वन, खुले वन, है ना, खुला वन हो गया, झाड़ियाँ हो गया, मैंग्रोव वन हो गया। उसी तरह से प्रशासकीय दृष्टि, नियंत्रण एवं प्रबंधन के आधार पर हम लोग देखेंगे तो तीन प्रकार के आरक्षित वन, रक्षित वन और अन्य वन, है ना। चौवन प्रतिशत आरक्षित वन, रिजर्व फॉरेस्ट, उसके बाद रक्षित वन उनतीस प्रतिशत और अन्य वन कितना है, सत्रह प्रतिशत। चलिए इतना तो क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। देखिए भारत में जो हम लोग घनत्व के आधार पर वन का विभाजन करेंगे, है ना। देखिए घनत्व के आधार पर हम लोग वन का विभाजन कितने प्रकार से किए थे, घनत्व के आधार पर हम लोग देखे थे कि पांच प्रकार के। पहला जो है देखिए सर्वाधिक सघन वन जो है वेरी डेंसिटी वाला अत्यंत सघन वन जो है पूर्वोत्तर भारत में पाया जाता है। और ये जो है ये आपका दिख रहा है पूर्वोत्तर भारत, भारत के मैप में। इसकी जो है इसका जो है पचहत्तर प्रतिशत घनत्व कितना है, पचहत्तर प्रतिशत है, सर्वाधिक सघन वन। उसके बाद अब देखेंगे सघन वन कहाँ मिलेंगे, तो आप हिमाचल प्रदेश देख लीजिए, यहाँ पर हिमाचल प्रदेश, उसके बाद सिक्किम देख लीजिए, महाराष्ट्र देख लीजिए, और इन सभी राज्यों में कौन कौन से मिलते हैं, एमपी भी यहाँ पर, यहाँ पर एमपी भी है। तो इन सभी में हम लोगों को सघन वन मिलते हैं, जिसकी डेंसिटी लगभग, सघन वन की डेंसिटी लगभग जो है तिरसठ तिरसठ प्रतिशत के आसपास है ना, तिरसठ प्रतिशत होता है। उसके बाद खुला वन, खुला वन देखिए तो दक्षिण भारत में आ जाइए, जैसे कर्नाटक हो गया, तमिलनाडु हो गया और उड़ीसा हो गया। दक्षिण भारत में देखिए जिसे कहे आपको अत्यंत सघन वन तो पूर्वोत्तर भारत, खुला वन कह देगा तो दक्षिण भारत, सघन वन तो मध्य और ये जो है ये हरिया हिमाचल प्रदेश, सिक्किम और यहाँ पर उत्तराखंड, यूके, है ना। इन सभी राज्यों में कौन सा है आपको सघन वन है, एमपी और महाराष्ट्र, दो बीच में याद रखना है ना। उसके बाद आप देखिएगा बोलेगा कि अन्य वन में आ जाएगा, अन्य वन में जैसे अन्य वन में आ जाएगा राजस्थान, बिहार, यूपी, बंगाल, हरियाणा, पंजाब, हम लोग मैदानी क्षेत्र में। और यहाँ पर जो होता है वन की जो है वन जो है काफ़ी <coughs> खुला खुला सा रहता है ना। तो ये इन सभी क्षेत्रों में कौन सा पाया जाएगा हम लोग का, इसका डेंसिटी जो होता है दस प्रतिशत होता है। कितना होता है? दस, है ना, दस प्रतिशत इसका सघनता कितना होता है बाबू? दस प्रतिशत होता है। तो इतना ख्याल रखना है, ध्यान रखना है ना, कहाँ कौन सा। उसके बाद यहाँ पर मैंग्रोव वन यहाँ पर देख सकते हैं, मैंग्रोव वन है, कौन सा है मैंग्रोव वन, मैंग्रोव वन ये देख सकते हैं, ये मैंग्रोव वन है यहाँ तटीय क्षेत्र, इसको तटीय वन, मैंग्रोव वन को तटीय वन भी कहा जाता है। चलिए आगे चलते हैं। देखिए अत्यंत सघन वन के बारे में हम लोग जानकारी कुछ प्राप्त कर लेते हैं। उसके बाद सघन वन और खुला वन। अत्यंत सघन वन, इसका घनत्व कितना था? पचहत्तर प्रतिशत, पचहत्तर प्रतिशत घनत्व होता है। विस्तार कितना है? चौवन पॉइंट छः लाख हेक्टेयर पर। और राज्य कितना पूर्वोत्तर भारत में इसका विस्तार है, जैसे अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मिजोरम, मेघालय, है ना। देखिए कैसे लिखिएगा, अत्यंत सघन वन, अत्यंत सघन वन काफ़ी सघन वन है, इनका घनत्व पचहत्तर प्रतिशत होता है, जबकि इसका विस्तार चौवन पॉइंट छः लाख हेक्टेयर भूमि पर है। राज्य जो है इसका विस्तार पूर्वोत्तर राज्य में, पूर्वोत्तर भारत के राज्य में जैसे अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मिजोरम, मेघालय, त्रिपुरा, इन सभी राज्यों में इसका काफ़ी ही अत्यंत सघन विस्तार है। उसके बाद सघन वन में लिखे तो इसका घनत्व जो है तिरसठ प्रतिशत होता है जी। इसका विस्तार कहाँ है? सिक्किम, हिमाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र, सघन वन। उसके बाद खुले वन, खुले वन का इसका घनत्व कितना होता है? तेईस प्रतिशत। यह एक्चुअली दक्षिण भारत में पाया जाता है, जैसे तमिलनाडु, कर्नाटक और उड़ीसा। इसके बाद आते हैं, ठीक ना। इसके बाद झाड़ियाँ वाला तो ये सब बिहार, झारखंड, बिहार वाले क्षेत्र में आ जाएगा ना। इसका घनत्व कितना? दस प्रतिशत होगा, मैंने सौ वन है, सौ किलोमीटर है तो वहाँ पर दस वन होगा, है ना। एक किलोमीटर में दस वन होने की तो बहुत घनत्व कम होता है ना। तो चूँकि ये झाड़ियाँ की, चूँकि ये जो है मैदानी भाग है, मैदानी भाग में खेती ज़्यादा की जाती है, कृषि ज़्यादा की जाती है, तो ये सभी जो है वन उतना नहीं लग पाते। ये जो होता है मरुस्थलीय क्षेत्र जैसे राजस्थान में, बिहार में जो है, बिहार में भी इसी प्रकार वन पाए जाएंगे, यूपी में, वेस्ट बंगाल, पंजाब और हरियाणा वाले क्षेत्र में झाड़ी एवं अन्य वन पाए जाते हैं। चलिए इतना तक क्लियर है। इसके बाद आपको एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न पूछता है कि बिहार के वन स्थिति के बारे में। तो पूछेगा बिहार के वर्तमान वन स्थिति का वर्णन करें, तो आप वर्णन कर सकते हैं कि बिहार के वन स्थिति के बारे में। तो चूँकि बिहार जो है विभाजन के बाद वन स्थिति में क्या हो गया, दयनीय हो गई। चूँकि झारखंड अलग हुआ, झारखंड था जब बिहार में तो वो पठारी प्रदेश है, तो वहाँ पर वन कुछ मात्रा में है। तो उसके अलग हो जाने के बाद बिहार के उत्तरी जो भाग है पूरी तरह से मैदानी भाग है, तो यहाँ पर वन का विस्तार बहुत ही कम है। आप समझ सकते हैं यहाँ अधिकतर भूमि क्या है, कृषि योग्य भूमि, और कृषि योग्य भूमि में कोई भी वन नहीं लगाएगा, चूँकि खाने के लिए मुख्य उत्पादक क्षेत्र कृषि वाला भूमि होता है। और बिहार में अड़तीस जिले हैं और अड़तीस जिले में से सत्रह जिला में वन समाप्त हो गया। आप समझिए कितना दयनीय स्थिति है कि अड़तीस जिला सत्रह जिला में वन ही नहीं है, वन भी है तो छुटपुट वन है ना। कुछ बेहतर स्थिति वाला बिहार में कुछ बेहतर स्थिति वाला वन जैसे कि पश्चिमी चंपारण है ना, वेस्ट चंपारण, उसके बाद कैमूर, रोहतास है ना, और औरंगाबाद ऐसे जिला हैं जहाँ पर कुछ इस वन का स्थिति विस्तारित है, क्योंकि ये जो है हल्का पठारी क्षेत्र में आता है, पूरी तरह से इधर पहाड़ वगैरह है तो यहाँ पर वन पाए जाते हैं ना, और नदियाँ भी यहाँ से निकलती है, तो यहाँ पर जो है अच्छा अच्छा मतलब कुछ वन पाए जाते हैं ना। तो बिहार का भौगोलिक क्षेत्रफल का कुल सात प्रतिशत, याद रखिएगा, बिहार का भौगोलिक क्षेत्र जो है भौगोलिक क्षेत्रफल का सात प्रतिशत वन ही अब बचा हुआ है। तो ये आपका पूछेगा कि बिहार के वन स्थिति के बारे में वर्णन करें तो इस तरह से आप लिख सकते हैं, बहुत ही एक अच्छा उत्तर हो जाएगा इस तरह यहाँ से, और ये दो नंबर में या चार नंबर में पूछ सकता है। उसके बाद प्रशासकीय दृष्टि से देख लेते हैं, प्रशासकीय दृष्टि से कितने प्रकार के होते हैं। प्रशासकीय दृष्टि से जो है वन जो है या प्रबंधन एवं संरक्षण की दृष्टि से भी कहते हैं इसको, ठीक ना। इसके आधार पर तीन प्रकार के वन होते हैं, आरक्षित वन, रक्षित वन एवं अन्य वन, तीन प्रकार के वन होते हैं। ठीक है, आरक्षित वन किसको कहते हैं? देखिए आरक्षित वन देश के कुल चौवन प्रतिशत हिस्सा पर यहाँ पर देख सकते हैं, और याद रखिएगा इसको, ये डाटा को। और उसके बाद रक्षित वन कितना है, ट्वेंटी नाइन प्रतिशत, और अन्य वन सत्रह प्रतिशत पर। आरक्षित वन, जो वन जलवायु की दृष्टि से महत्वपूर्ण होते वैसे वन जो जलवायु की दृष्टि से महत्वपूर्ण होते वैसे वन को आरक्षित वन कहा जाता है ना। आरक्षित वन का महत्व क्या है, तो महत्व इसका देखिएगा, तो महत्व जो है बाढ़ नियंत्रण में, बाढ़ चूँकि बाढ़ बहुत ज़्यादा आता है तो ये वन जो है पूरे सघन होते हैं, तो बाढ़ के नियंत्रण में भी बहुत ही सहायक होते हैं। दूसरा, भूमि संरक्षण एवं मृदा अपरदन से भी बचाव करते हैं, मरुस्थलीय प्रसार को रोकने में बहुत ही मदद करते हैं, वन एवं वन्य जीव का संरक्षण में मदद करते हैं, जबकि जलवायु को नियमित करने में भी बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका है। तो ये सभी चीज़ आरक्षित वन में आप लिख सकते हैं। इसके बाद और इस वन का विस्तार कितना है, चौवन प्रतिशत है, है ना, चौवन प्रतिशत विस्तार है। अगले स्लाइड में चलते हैं। देखिए आरक्षित वन के बारे में हम लोग और जान लेते हैं कुछ बातें। आरक्षित वन में मानव गतिविधि, मानव गतिविधियों पर रोक होती है, जैसे कि लकड़ी काटना, पशु चारण, मानव का रहना वहाँ पर, ये क्या है, पूरी तरह से गतिविधि पर रोक होती है ना। वह देखिए आरक्षित वन में मानव गतिविधि पर रोक होती है, यहाँ पर केवल शोध कार्य जैसे कि रिसर्च वगैरह केवल चलता है, यह पूर्णतः सरकार के नियंत्रण में होता है। इसके बाद रक्षित वन के बारे में जानेंगे। रक्षित वन का इस वन क्षेत्र के विशेष नियम नियमों के अधीन यह वन क्षेत्र जो रक्षित वन जो है विशेष नियम के अधीन लकड़ी काटने, पशु चारण की अनुमति होती है। इस यहाँ पर जो रक्षित वन जो होता है लोग पशु चारण जो है और लकड़ी काट सकते हैं, लेकिन एक विशेष नियम के अनुसार उसके लिए सरकार नियम बनाए, उस पर किसी प्रकार का आप हानि नहीं पहुँचा सकते हैं। ये भी पूरी तरह सरकार के नियंत्रण में होता है। यह कुल देश का उनतीस प्रतिशत वन क्षेत्र पर है और इसमें किसी प्रकार का आप हानि नहीं पहुँचा सकते हैं। रक्षित वन में किसी प्रकार का आप हानि नहीं पहुँचा सकते हैं। इसके बाद अवर्गीकृत वन में आप जानते हैं कि शेष सभी प्रकार की वन जो है बंजर भूमि, ये सभी क्या है, अवर्गीय वन। इस पर सरकार, समुदाय और व्यक्ति का नियंत्रण होता है। जैसे आप अपने गाँव के किसी बंजर भूमि पर या किधर बागवानी देख लेते हैं तो वहाँ पर देखते होंगे सभी लोग जाकर वहाँ से फल तोड़ लाते हैं या अन्य कार्य करते हैं, वहाँ पर पशु चराते हैं। जिस तरह से हम लोग सोन है और सोन के बीच में जो है जो जो ए, बन गया है, द्वीप बन गया, तो उस पर सभी लोग यूज करता है, तो वहाँ पर जो है वो अवर्गीकृत वन है। लेकिन सरकार उसके लिए शुल्क वसूलता है, जैसे लगान के रूप में शुल्क यहाँ वसूलता है किस रूप में, लगान के रूप में, जैसे टैक्स लेता है, यहाँ पर शुल्क वसूलता है। और जो देश के जो है सत्रह प्रतिशत भूमि पर यह फैला हुआ है। इसके बाद हम देखते हैं वन ह्रास के कारण बहुत ही महत्वपूर्ण है और इसको आप इम्पोर्टेंट लगा लीजिएगा, स्टार इम्पोर्टेंट है, ठीक ना। देखिए वन के ह्रास के कारण क्या है, पहला पेड़ों का अंधाधुंध कटाई भी एक वन ह्रास के कारण है। उसके बाद कृषिगत भूमि का फैलाव, ध्यान रहे कृषि लोग ज़्यादा कर रहे हैं और जो पेड़ को काट कर उसको भी कृषि योग्य भूमि बना दे रहे हैं, तो इसके कारण भी कहीं ना कहीं वन ह्रास हो रहा है। उसके बाद झूम खेती, आप पूर्वोत्तर भारत में जाइएगा, वो जो नॉर्थ ईस्ट जैसे मणिपुर हो गया है ना, मणिपुर हो गया, मिजोरम हो गया, तो वहाँ पर क्या किया जाता है, खेत जो है पेड़ को काट कर, पेड़ को काट कर और उस पर खेती की जाती है, तो इसको हम लोग झूम खेती की जाती है। उससे भी क्या हो रहा है, वन का ह्रास हो रहा है। उसके बाद बड़ी योजनाएँ, बड़ी योजना जैसे नदी घाटी परियोजना, नदी घाटी परियोजना नाम सुना जैसे कि दामोदर नदी घाटी परियोजना, नांगल भाखड़ा नांगल जो है महानदी पर जो है हीराकुंड बाँध है ना, तो ये सभी बहुत ही नदी घाटी परियोजनाएँ हैं और इससे हमको बिजली, कृषि वगैरह सभी तरह से क्या होता है, उपयुक्त होता है। लेकिन यह पेड़ों के ह्रास के लिए भी एक महत्वपूर्ण कारण है। उसके बाद औद्योगिकीकरण, चूँकि जान रहे हैं कि औद्योगिक उद्योग बैठाने के लिए जो है बहुत सारे वनों को कटाई कर दी जाती है। अभी हाल ही में चर्चा था अंडमान निकोबार में कुछ इस तरह की घटना था कि वहाँ पर उद्योग लगाने के लिए पेड़ों का विनाश, तो ये पर्यावरणविद बोले कि नहीं यह गलत है। उसके बाद शहरीकरण, शहर होते जा रहा है तो कहीं ना कहीं वन कम होते जा रहा है। और उसके बाद जनसंख्या वृद्धि भी एक कारण है, है ना। क्या है, जनसंख्या वृद्धि, जनसंख्या का वृद्धि भी क्या कर रहा है, जनसंख्या वृद्धि हो रहा है तो जो भी पेड़ पौधे वाला क्षेत्र वहाँ पर काट कर लोग अधिवास रह रहे हैं, रहना प्रारंभ कर रहे हैं। उसके बाद जो है संवर्धन, संवर्धन वृक्षारोपण का इसको इम्पोर्टेंट मान लीजिए क्योंकि पूछ सकता है। वाणिज्य एवं लाभ की दृष्टि से एकल वृक्ष के रोपण करने के लिए, एकल वृक्ष के रोपण करने से पेड़ों की दूसरी प्रजाति खत्म हो जाती है और इसे ही क्या कहते हैं, वृक्षारोपण संवर्धन। जैसे सागवान के पेड़ के रोपण से अन्य पेड़ बर्बाद हो जा रहा है, वैसे पेड़ आज के लोग लगाना चाहते हैं जिससे केवल उनको लाभ है, जैसे फल देने वाला पेड़ या सागवान वैसे पेड़ जिसका लकड़ी बहुत महत्वपूर्ण, तो वैसे पेड़ लगा रहे जिससे क्या होता है, जो पहले का जो पेड़ पौधा था जिसका उपयोग जो है पर्यावरणीय दृष्टि से सही था लेकिन मानवीय दृष्टि से उतना उपयोगी नहीं था, उन सभी पेड़ों का आज क्या होते जा रहा है, समापन होने जा रहा है, लुप्त होते जैसे सागवान के रोपण से बहुत सारे पेड़ का बर्बाद हो गए। उसके बाद चीड़ और पाइन से हिमालय के जो है ओक और डेंड्रोन का नुकसान हो गया, आज वो विलुप्त के कगार पर है। तो ये सभी इसी को हम लोग क्या कहते हैं, संवर्धन वृक्षारोपण। इसको याद रखिएगा, दो नंबर में पूछ सकता है। उसके बाद इम्पोर्टेंट फैक्ट पर आते हैं, क्या क्या इंपॉर्टेंट फैक्ट है। तो 2001 के वन रिपोर्ट के अनुसार भारत का वन क्षेत्रफल कितना है, ये 2001 के अनुसार बता रहे हैं ना, तो वो क्या है, बीस पॉइंट छः प्रतिशत। सर्वाधिक वन विस्तार कहाँ है, तो मध्य प्रदेश, इसमें रक्षित वन भी है और आरक्षित वन में भी। पूछेगा आरक्षित वन में प्रथम या किसी भी क्षेत्र में पूछे सर्वाधिक वन विस्तार वाला राज्य, तो मध्य प्रदेश। मैंग्रोव में कौन सा हो जाएगा, तो पश्चिम बंगाल। आर्टिकल 21 किससे संबंधित है, वन्य जीव एवं प्राकृतिक संसाधन संरक्षण से संबंधित है, याद रखिएगा। अफ्रीका कन्वेंशन देखिए, प्राकृतिक संसाधन, ये सभी क्या है, प्राकृतिक संसाधन, वैसा संसाधन जो प्रकृति ने दिया है, जिसको मानव ने नहीं बनाया है, वैसे संसाधन प्राकृतिक संसाधन कहते हैं। और उसके लिए अफ्रीका कन्वेंशन हुआ क्या कि प्राकृतिक संसाधनों का संरक्षण किया जाए। उसके बाद भारत में ही पाए जाने वाले कुछ जीव, जैसे भारत में कुछ पाए जाने वाले जीव जैसे डॉल्फिन केवल गंगा और ब्रह्मपुत्र में पाई जाती है। उसके बाद गेंडा हो गया, और टेक्सोल बोले थे, टेक्सोल ऐसा एक पेड़ पौधा जिसका कैंसर के जो है इलाज के लिए उपयोग होता है। चरक संहिता भरत मुनि द्वारा लिखा गया और यह भारत से संबंधित है। तो उम्मीद है कि वीडियो अच्छा लगा होगा और आपकी जो है तैयारी में सहायक होगा। यदि आपको थोड़ा सा भी फायदा हो रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। Thank you so much for watching video.